नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, जैसा कि हम सभी को पता है, गेहूँ बोने में अभी एक महीने का समय है, पूरा का पूरा अक्टूबर का महीना गेहूँ बोने के लिए बचा पड़ा है। लेकिन उससे पहले जो हम अपने खेत तैयार करते हैं, पॉपुलर वाले ख़ास तौर पर खेत, क्योंकि अभी महीने का समय पड़ा है, हम उसको थोड़ा लेट भी तैयार कर सकते हैं। लेकिन जो हम इसको तैयार कर रहे हैं, इस समय हमने जो ये खेत आप मेरे सामने देख पा रहे हैं, खेत इसके अंदर दो कट्टे सुपर खाद के डालकर आप मेरे सामने देख भी पा रहे होंगे, इसकी बुआई की गई है। मैं आपको दिखाऊंगा, इसमें पेड़ की जड़ में न डालते हुए पूरे खेत में बिखेरा है। जैसे कि आप मेरे सामने वीडियो में देख पा रहे हैं, दानेदार सुपर खाद इसमें डाल दी गई है। और ये पहले तो आप तरीका भी देखिए बुआई करने का किसान साथियों, डेढ़ डेढ़ दो दो फीट पेड़ की जो है जड़ को छोड़कर पूरे खेत में हैरो से बुआई की गई है, ना कि रूटावेटर से। आप रूटा हैरो से भी बुआई कर सकते हैं, टिलर से भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि इसमें तरीका अपनाया हुआ है किसान साथियों, वो है डेढ़ से दो दो फीट छोड़कर। अब जो हम मेन बात करते हैं वो है हमने खाद डाली हुई है इसके अंदर दो सुपर के कट्टे, उसी के अंदर किसान साथियों इसमें कीटनाशक दवाई डाली गई है, क्योंकि आगे अब इसमें कीटनाशक दवाई डाली गई है, आप खाद में ही मिक्स कर दी थी वो रेत में मिला करके, और उसके बाद इसकी बुआई कर दी थी किसान साथियों। अब इसमें जो है पानी भर दिया जाएगा खेत के अंदर, जिससे क्या है कि जो कीटनाशक दवाई है वो पूरे के पूरे खेत में फैल जाएगी और खाद भी जो है जड़ों जड़ों के अंदर पूरा का पूरा लग जाएगा। आप इसमें जड़ें भी देख पाइए, पहले यहाँ तक जड़ें आ चुकी हैं जहाँ तक बुआई की गई है, ना कि अब इसकी जड़ें हैं किसान साथियों उसके पास। अब जो हमारा ये खाद काम करेगा किसान साथियों, वो अगर हम पूरे खेत में डाल लेंगे तब भी वो पूरा काम करेगा, क्योंकि किसान साथियों जड़ें जो हैं तीन तीन चार चार फीट तक अब पेड़ों की फैल चुकी है। ढाई साल के किसान साथियों पेड़ आए, एक सौ नौ वैरायटी का किसान साथियों पूरा का पूरा प्लाट आप देख सकते हैं। पहले टहनियों की छटाई की गई, क्योंकि पेड़ काफ़ी अच्छे साइज के हो चुके हैं, तेईस तेईस चौबीस चौबीस इंच के, दो साल आठ महीने के किसान साथियों ये पेड़ हैं। और एक सौ नौ वैरायटी किसान साथियों इस खेत में लगाई गई है। उसके अंदर दो कट्टे सुपर खाद दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ, उसके अंदर कीटनाशक दवाई, दीमक की दवाई भी आप कोई भी डाल सकते हैं, अगर कोई आपको अच्छी कीटनाशक दवाई मिल जाए। आप इसको प्रयोग करके किसान साथियों एक अच्छे तरीके से पॉपुलर तैयार कर सकते हैं, क्योंकि अब इसके बाद किसान साथियों गेहूं बोने से पहले कम से कम इसमें दो बार पानी दे दिया जाएगा। ऐसे ही हम सुहागा भी इसमें नहीं मारे तो भी तब भी बराबर काम करेगा इसके अंदर जो हमने खाद डाला है। लेकिन हमने इसको बुआई करना ज़रूरी है, क्योंकि एक तो हमारा कबाड़ कट जाएगा, पेड़ को प्रॉपर डाइट मिलेगी। दूसरा किसान साथियों इसका फ़ायदा हमको, क्योंकि पेड़ को मिलेगा सीधा, क्योंकि ये खाद मिट्टी के अंदर मिल चुका है। अब इसके अंदर इसमें जो है पानी वो पूरा का पूरा एक नाके से भर दिया जाएगा, क्योंकि अब तो तकरीबन सभी के खेत बराबर होते हैं। उसके बाद किसान साथियों पंद्रह दिन बाद रिपीट से गेहूं बोने से पहले इसमें जो है पानी डाल दिया जाएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी वीडियो के अंदर बताया था कि इस समय जो हम खाद डाल रहे हैं, अगर हम गेहूं की बुआई करेंगे तो उस समय हमें दवाई के अंदर कोई भी खाद डालने की आवश्यकता नहीं है।
अगर कोई किसान साथी डालना चाहता है तो उसको डाल भी सकता है, उसका नुकसान भी कोई नहीं है, क्योंकि इस समय तो किसान साथियों पूरे के पूरे खेत की पतझड़ हो चुकी होगी, लेकिन अभी पेड़ के पत्ते हरे हैं, टहनियों के अंदर जान है, तो अभी कहीं ना कहीं हमारे पेड़ ग्रोथ करेंगे। ये मैं तरीका आपको बता रहा हूँ जिससे हमारे पेड़ जल्दी कट जाते हैं किसान साथियों। मेन तरीका है हमारा जल्दी पॉपुलर तैयार करने का। जितनी भी बार ये बुहाई करते हैं, इन किसान साथी की बात बता रहा हूँ, जिस खेत के अंदर मैं खड़ा हूँ उतनी बार इसमें खाद डाल देते हैं, चाहे एक महीने में एक बार बुआई करें या दो महीने में बुआई करें, क्योंकि ये खाद हम कभी जड़ में नहीं डालते हैं, हमेशा ही खेत पूरे के पूरे खेत में फैला कर डालते हैं। इनका मानना है क्योंकि जड़ें तो पूरे खेत में फैल चुकी है, तो उससे अच्छा जड़ में ना डालकर पूरे खेत में फैला कर डाल दे, वो भी इतना ही काम करेगा, क्योंकि इसमें पानी भर दिया है, घुल कर सारा खाद पेड़ की जड़ों को ही ताकतवर बनाएगा, ज़मीन को ताकतवर बनाएगा, जिससे आपके पेड़ किसान साथियों जल्दी ग्रोथ करेंगे। अगर आज की आपको वीडियो किसान साथियों मेरी अच्छी लगी हो, आपको तरीका बुआई का अच्छा लगा हो, खाद डालने का तरीका अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए साथियों से कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।